17 जुलाई को ही अमित शाह ने कहा था कि 22 जुलाई से सोशल मीडिया पर तिरंगा की तस्वीर लगाने का अभियान चलेगा। सभी सोशल मीडिया के खाते की डिस्प्ले पिक्चर डीपी में तिरंगा की तस्वीर लगाए। 22 जुलाई आ गई, किसी ने कुछ नहीं किया, जबकि गृह मंत्री अमित शाह ने मुख्यमंत्रियों से बैठक के बाद अपील की थी। संघ ने भी अमित शाह की अपील पर अपनी डीपी में तिरंगा की तस्वीर नहीं लगाई। प्रधानमंत्री ने भी डीपी नहीं बदली, न मंत्रियों ने। कई दिन बीत गए तब प्रधानमंत्री मोदी ने अपील की कि 2 अगस्त से सभी अपनी डीपी में तिरंगा लगाए। ऐसे में संघ प्रमुख की डीपी बदल जानी चाहिए थी। कई लोग चैलेंज कर रहे हैं कि संघ तिरंगा की तस्वीर डीपी में नहीं लगाएगा। अभी के लिए यह चैलेंज सही भी है, लेकिन कई दिन बाकी हैं। हो सकता है अगले कुछ दिन में लगा दे। सवाल यह भी होना चाहिए कि 2002 के पहले की भी कोई तस्वीर लगाए, जिससे पता चले कि 2002 के पहले संघ अपने मुख्यालय पर तिरंगा फहराता रहा है। उसके पुराने नेताओं की खूब सारी तस्वीरें होंगी। जिस तरह से बीजेपी इस अभियान में लगाई गई है, यह कहना जल्दीबाजी हो सकती है कि संघ के कार्यकर्ता बीजेपी का काम नहीं करेंगे, तिरंगा अभियान के लिए नहीं निकले होंगे। जल्द ही संघ के कार्यकर्ता तिरंगा लेकर मोदी जी का दिया हुआ टास्क पूरा करते नजर आ जाएंगे। तिरंगा बनाने के कारोबार का भी हिसाब कभी होगा ही। गुजरात में हजारों लोगों को काम मिला है। क्या इसका संबंध चुनाव से पहले तिरंगा बनाने के बहाने लोगों को थोड़े समय के लिए सही रोजगार देना है? जैसे ही उम्मीद खत्म होती है, दो चार हफ्तों का काम देकर उम्मीद पैदा कर दी जाती है। मैं इसे एक उदाहरण के रूप में रखना चाहता हूं ताकि आप Ghar Ghar Tiranga अभियान के पीछे की मानसिकता को समझ सकें। 15 अगस्त को अनगिनत जगहों पर करोड़ों लोग तिरंगा फहराते हैं। इस पर मोदी शाह अपना ठप्पा लगाना चाहते हैं। आप रोज नहाते हैं, एक दिन मोदी जी ने कह देंगे कि रोज नहाना चाहिए और देश कहने लग जाए कि हम मोदी जी के कहने पर नहा रहे हैं। Ghar Ghar Tiranga अभियान वही है।